हेलो टीचर्स, सो, कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको क्वेश्चन पेपर बनाना बताया था। अब उससे आगे के स्टेप्स आपको क्या करने हैं वो मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो सबसे पहले वही से स्टार्ट करते हैं। फायरफॉक्स मैं ओपन कर रहा हूँ, तो ये फायरफॉक्स आ गया है। <clears throat> अब इसमें वही आपको स्टेप है। अगर देखो डायरेक्टली आपका गूगल फॉर्म ओपन हो जाता है तो कई बार जैसे आपने वहीं छोड़ा था तो वही ओपन हो जाता है, तो बहुत अच्छी बात है, आप वहीं पर डायरेक्टली हैं नहीं है, ठीक है, या वो आपको दिख भी रहा है तो आप यहाँ पे जैसे क्लिक करके इसको बंद करना चाहो तो ये जितने भी वो टैब्स होते हैं जैसे मैंने बंद कर दी, ठीक है, तो एक टैब आ जाएगी ये इस तरह की जैसे आपको दिख रही है। अब इसमें वही टाइप कर लेंगे हम अपना गूगल फॉर्म्स जो सर्च किया था, जैसे कल किया था वही सेम स्टेप्स रिपीट करने हैं। इनको मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा क्योंकि कल मैंने बता दिए थे आपको, फटाफट बस कर रहा हूँ। गूगल फॉर्म्स जैसे हम ओपन करेंगे तो गूगल फॉर्म्स ओपन करने के बाद ये वाला लिंक हमने ढूंढा था गूगल फॉर्म साइन इन वाला, इस पर क्लिक करेंगे तो <clears throat> okay, देखो जैसे अभी मैं लॉगिन था पहले तो डायरेक्टली वो पेज मेरा आ गया है ओपन। तो ये पेज जब आए, आएगा अनटाइटल्ड फॉर्म वाला आता है या जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको लगेगा कि नहीं वो पहले वाला कहाँ गायब हो गया तो कोई और ही फॉर्म आ गया जिसमें कुछ नहीं है, ठीक है। तो आपको घबराना नहीं है, आपको सिर्फ आ, ये जो सबसे पहले तो रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट जो मैंने बताया था वो कर लें, ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके कल मैंने बताया था आपको एग्जैक्टली, और ये रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट इस पर क्लिक कर दिया। <clears throat> Okay, तो इस पर क्लिक करते ही देखो ये पेज दिख जाएगा जहाँ पे हमने क्वेश्चन अपने सॉरी क्वेश्चन पेपर्स हमने बनाए थे, ठीक है। तो यहाँ पर एक ये सेवन्थ जीके का दिख रहा है, एक मैंने इसी की कॉपी बना ली है बस यहाँ पे इसी पेपर की। ओके, तो ये कॉपी कैसे बनती है वो मैं भी आपको दोबारा भी बता दूंगा। तो अब ये देखने के लिए, अच्छा एक और चीज़, मैंने ये जो क्वेश्चन पेपर है ना वही सेम एक दूसरी आईडी में बना लिया, क्योंकि पहली आईडी में मैंने एड ऑन्स पहले से ऐड कर रखे थे। जिस आईडी में एक बार आप एड ऑन डाल दोगे तो दोबारा नहीं डालने पड़ेंगे, तो इसलिए मैंने एक दूसरी आईडी, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो two nine two nine one one, जबकि पहले मैंने क्वेश्चन पेपर जो पहले वीडियो बनाया था वो two nine two nine one में बनाया था, ठीक है। तो ये मेरी दूसरी आईडी है, बट सेम क्वेश्चन पेपर मैंने बना रखा है सेम चीज़ जैसे फॉलो करके, ठीक है। तो और जैसे उसका नाम रख रखा है कॉपी ऑफ सेवन्थ जीके, तो मैं इस फॉर्म को ओपन कर रहा हूँ। तो जो कॉपी ऑफ सेवन्थ जीके है वो ओपन हो गया। तो ये वही सेम फॉर्म है। तो जैसे इस प्रकार हमने ये कल बनाना सीख लिया था, ठीक है। इसमें जैसे पहले मैंने एमसीक्यूज डाले थे उस यहाँ पर पहले तो स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन है। अच्छा आपके पास भी अगर ये आए तो इसको बस कट कर देना, speed up your form creation आ गया ना, कट कर देना।
तो जैसे जो पहला सेक्शन है उसमें तो स्टूडेंट्स की इन्फॉर्मेशन लेनी है, उनकी क्लास, रोल नंबर वगैरह क्या है। दूसरे सेक्शन में एमसीक्यूज हैं तो ये आप डाल लेंगे। तीसरे में वन वर्ड क्वेश्चन है, चौथे में मैंने डाला है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस। ठीक है, तो चार पार्ट्स आपके पेपर के बन चुके हैं। ठीक है, अब आपको करना क्या है, सबसे पहले तो एड ऑन्स ऐड करने हैं। एड ऑन्स ऐड करने के लिए क्या करेंगे, मैं फिर से दिखाता हूँ। ये वाले जो डॉट है सेंड बटन के बाद वाले, ठीक है, ये डॉट, इन पे क्लिक करूंगा मैं, सॉरी ए पे क्लिक हो गया वो। इन तीन डॉट पे क्लिक करने से ये ऑप्शंस आपके सामने निकलेंगे, जैसे अभी निकल के आए हैं। इसमें एक ऑप्शन है एड ऑन्स का, ठीक है, और एक ऑप्शन यह भी ध्यान रखिए, ऐड कोलेबरेटर्स का ऑप्शन है। एक बार चलो मैं ये बता देता हूँ इसका यूज कहाँ करना है आपने। अगर आपको अपने फॉर्म में कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, कोशिश करना कि आप खुद ही ये वीडियो देख के उसे सोल्व कर लो, ठीक है। अगर फिर भी आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, कुछ नहीं हो रहा, तो ये ऐड कोलेबरेटर वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करके तो ये एक बॉक्स आएगा, ठीक है, ये बॉक्स आएगा और इस बॉक्स में मेरी ईमेल आईडी टाइप कर देना। आ, मेरी ईमेल आईडी क्या है, R A K E S H, ये वन, एक मिनट, ज़ीरो ज़ीरो, ये ज़ीरो ज़ीरो टाइप करना है, ठीक है, ज़ीरो करना है ना कि ओ, गलती से ओ ना कर दे। अब और ज़ीरो एक तो होते भी पास पास हैं तो ज़ीरो को कर जाते हैं कई बार। L A N K Y at the rate Gmail, Gmail dot com, sorry. तो इस तरीके से है, नीचे मेरी आईडी दिख जाए तो भी ठीक है, नहीं भी दिखे तो बस आप सिर्फ कॉमा लगा दें, ठीक है, तो वो अपने आप एंटर हो जाएगी। ईमेल आईडी लगाई, लिखी और कॉमा लगा दिया, वो अपने आप आ जाएगी, ठीक है। तो ये <clears throat> मेरी ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड, ऐड हो गया। अब सेंड पे यहाँ पे क्लिक करना है, तो होगा क्या, आपका पूरा का पूरा फॉर्म मेरे पास आ जाएगा, मैं आपको डायरेक्टली देख पाऊंगा और जो भी प्रॉब्लम आ रही है, मैं इवन दो मैं चेंज वहाँ पे करूँगा, अगर मैं अपने पास चेंज करूँगा वो आपके फॉर्म में ही ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये करने के बाद तो जैसे मैं अभी सेंड कर देता हूँ तो ओके, उसके बाद आप मुझे फ़ोन से कांटेक्ट करके, मोबाइल नंबर से कांटेक्ट करके बता सकते हैं कि मेरी यही प्रॉब्लम है सर, और मैंने कोलैबोरेट कर दिया है, उसको आप एक बार चेक कर दें, ठीक है। बट कोशिश करें ये आ, इसकी ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि इतने सारे टीचर्स हैं स्कूल में, आपको पता ही है अस्सी से सौ के करीब टीचर्स हैं, तो अब टाइम भी लगता है इतना ज़्यादा, तो इतना टाइम लगा पाना मुश्किल है। बट फिर भी अगर आपका बिल्कुल ऐसा ही है कि नहीं हो रहा बिल्कुल ही, तो ही ये ऑप्शन यूज़ करें। ओके, I hope आपको ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि सारे ब्रिलियंट टीचर्स हैं। ओके, <clears throat> चलो अब आगे चलते हैं। अ, तो इन्हीं उन्हीं तीन डॉट्स पर दोबारा क्लिक करेंगे तो एक तो ये ऐड कोलेबोरेटर ऑप्शन था, और अब एक ऑप्शन ये एड ऑन्स का दिख रहा है, मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको एक बार। ये देखो एड ऑन्स का ऑप्शन, ठीक है, ये आपको दिख जाएगा। अब इस पे हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे तो ओके, तो ये एड ऑन्स ओपन होके आ गए हैं। अब सबसे पहले तो ये फॉर्म लिमिटर वाला है, इसी पे क्लिक करेंगे। इंस्टॉल का ऑप्शन दिख रहा है क्लियरली, ठीक है, तो यह दिखा भी देता हूँ, ये इंस्टॉल का ऑप्शन है, ठीक है, तो इस पे क्लिक कर देंगे इंस्टॉल पे, ये कंटिन्यू बोलेगा, कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, जिस ईमेल आईडी में अभी आपने लॉगिन करके आप फॉर्म बना लो, सेम ईमेल आईडी को ही सिलेक्ट करना। जैसे ये लिखा है Anjali C two nine two nine one one at the rate Gmail dot com, इसी पे क्लिक करेंगे और ये नीचे जाएँगे, बिल्कुल लास्ट में एक अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस अलाउ पे क्लिक कर देंगे। फिर से ये नीचे जाएँगे, कुछ लिखा आया है, एरर आ गया, rate limit exceed, this app has exceeded recommended rates of users signing in with Google. If you are a developer for this application, see enable sign in with Google. I think इसमें कोई प्रॉब्लम आ गई है। ये वाली जो एड ऑन है, ये पीछे से ही प्रॉब्लम आ गई है उनकी कि इनके यूजर्स हैं वो ज़्यादा बढ़ गए हैं, वो उनकी ऐप है जिसको हैंडल नहीं कर पा रही है। ओके, तो चलो हम बैक करते हैं। अभी मैं बैक करता हूँ और बैक करता हूँ, ठीक है। अगर आपको ऐसे बैक ना भी करे तो आप डायरेक्ट वो तरीका भी यूज कर सकते हैं, यहाँ ऊपर जाके और इसी में यहाँ पर हम टाइप, आ, ये पूरा, चलो या तो डिलीट, पूरा ही डिलीट कर देते हैं, ये वाला डिलीट कर दिया और, आ, इसमें यहाँ पर टाइप कर देते हैं गूगल फॉर्म्स। फिर से वही प्रोसेस आएगी, साइन इन किया, ओके, ये फॉर्म ओपन होगा, रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट कर देंगे।
वन टेबल स्पून और एक हरी मिर्च कटी हुई। तो चलिए इसे देखते हैं बनाना कैसे।
ओके, तो ये वही पेपर हमें फिर से दिख गया, तो ये अपना पेपर पे क्लिक कर दिया। एक्चुअली मैं, मेरे पास तो डायरेक्ट भी शॉर्टकट था, यहाँ पर जो रिक्वेस्ट है यूआरएल, यहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली हम देखो ये टाइप कर सकते हैं। आप H T T P S dot, sorry ये कॉलन लगा हुआ है, फिर डबल स्लैश है docs dot Google dot com and फिर स्लैश एंड फिर फॉर्म, सिर्फ इतना टाइप करके, आगे का नहीं, इतना टाइप करके आप डायरेक्ट क्लिक कर दोगे ना, अगर याद रख सको तो। मैं तो डायरेक्ट ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि याद रहता है तो, बट आपको याद ना रहे इसलिए मैंने पूरा तरीका बताया कि पूरे गूगल फॉर्म्स लिख के फिर उस लिंक पे क्लिक करके आए, बार बार ये करें। अगर आप ये डायरेक्ट फॉर्म्स करोगे तो आप इसी पेज पे डायरेक्टली आ जाओगे, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, तो चलो ये फॉर्म्स हमारा ओपन हो गया। फिर वापस से उसी थ्री डॉट्स पर क्लिक करते हैं, तो एड ऑन पर फिर से क्लिक करते हैं।
ओके, तो ये जो फॉर्म लिमिटर है ये तो अभी यूज़ हो नहीं रहा है, आप ट्राई करके देख लें, हो सकता है थोड़ी देर बाद वो ठीक कर दें अपना, तो इंस्टॉल कर लें। और इसका तरीका मैंने पहले वाले वीडियोस में भी वैसे बता रखा है, तो वो वो वाला वीडियो आप देख सकते हैं अगर इंस्टॉल हो पा रहा है तो। नहीं हो पा रहा तो कोई बात नहीं, आप इसको छोड़ दें। अब दूसरे वाला जो एड ऑन्स है हम वो इंस्टॉल करते हैं, तो उसके लिए जो सर्च बटन है ये वाला, यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, ये सर्च किया और इसमें टाइप करूँगा Timify, T I M I F Y, बस इतना लिख सकते हैं, या टीमीफाई डॉट मी पूरा लिख लें तो और भी बेटर है। और सॉरी, ये एम स्पेस नहीं देना बीच में, एम छोटा ई छोटा, टीमीफाई डॉट मी ऐसे लिखा और एंटर बटन कर दिया। <clears throat> तो ये देखो टीमीफाई डॉट मी वाली आ, ये आ गई है, इस पर हम क्लिक कर देंगे और ये इंस्टॉल का ऑप्शन आ गया है, इंस्टॉल कर देंगे, वही कंटिन्यू करेंगे। सेम चीज़ें सभी एडॉन्स में लगभग वही सेम चीज़ें आती हैं। अकाउंट सेलेक्ट करेंगे अपना ये two nine two nine one वाला, और नीचे जाएंगे तो ये अलाउ का ऑप्शन आएगा, इस पर अलाउ कर देंगे। सो, अभी ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है प्रोसेस होने में। ओके, तो ये लिखा आ गया Timify dot me has been installed, तो ये इंस्टॉल हो गई है, ठीक है। बट अब इसमें कुछ और भी स्टेप है, नीचे नेक्स्ट लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अच्छा, मैंने बताया जो जो एक और एड ऑन थी वो इंस्टॉल नहीं है, उसका काम दूसरे तरीके से भी हो जाएगा, वो मैं बता दूंगा। अगर इंस्टॉल हो जाए तो बेटर है, और उसमें वही स्टेप करने हैं जो मैंने पिछले वीडियो में पहले भी एक वीडियो बनाया था आपको, ठीक है। <coughs> जो इससे पहला फर्स्ट पार्ट नहीं, उससे पहले मैंने चार पार्ट और बना के दिए थे जिसमें थोड़े से अलग बातें बताई थी। तो लेकिन जो एडॉन्स वाली चीज़ें हैं वो सारी सेम है दोनों वीडियो में। तो इसमें टीमीफाई वाले में थोड़ा सा चेंज होगा, वो मैं इसके एंड में बता दूंगा। तो इस नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और फिर डन, अच्छा सॉरी डन नहीं करेंगे, डन से पहले कि ये स्टेप आ गया है कंप्लीट एडिशनल सेटअप now, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो एक और टैब देखो अपने आप एक और टैब ओपन हो जाएगी और ऊपर यहाँ एड्रेस में चेक करो ये क्या आ गया है, टीमीफाई डॉट मी। ओके, तो ये वेबसाइट आप ओपन करने के लिए आप डायरेक्टली भी एक न्यू टैब ओपन करके ये एड्रेस टाइप कर सकते हैं, तो यही वेबसाइट आ जाएगी, ठीक है। ओके, तो इसको बंद करते हैं। अब इसमें यहाँ पर नीचे देखो फर्स्ट टाइम, तो जब तक आपने ये ईमेल आईडी पासवर्ड नहीं बनाया तो यहाँ पे आके वही अपनी ईमेल आईडी टाइप करेंगे तो मुझे ये वन डबल करना है तो मैंने टाइप कर दिया Anjali sweet two nine two nine one one at the rate Gmail dot com. जिस फॉर्म में, जिस आईडी मतलब जो फॉर्म जिस आईडी पर है, यहाँ टीमीफाई में भी वही आईडी डालनी है, ओके। और get started, first time get started करेंगे और सेकंड टाइम अगर आप आ रहे हो एक बार टीमीफाई में, अभी हम अकाउंट बना रहे हैं, पहली बार टीमीफाई में अकाउंट बना रहे हैं तो तो ये गेट स्टार्टेड करना है। बट एक बार अगर आप अकाउंट बन चुका है, जैसे आप गूगल फॉर्म में जाके एक बार कर ले, दोबारा आप कोई और नया फॉर्म बनाया वो करना है, तो आप directly sign in with Google करके अपनी ईमेल आईडी डाल देंगे तो ओपन हो जाएगा, ठीक है। चलो अभी मैं गेट स्टार्टेड करता हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम है। ओके, तो ये लिखा है प्लीज़ गो टू इनबॉक्स। ये इस ईमेल आईडी पर इन्होंने मुझे एक मैसेज भेजा है, उसमें चार डिजिट का कोड है, वो मुझे यहाँ टाइप करना है, ये इस बॉक्स में टाइप करना है, ठीक है। तो मैं अब इसको बंद नहीं करेंगे, बैक नहीं करेंगे, ध्यान रखना है, ठीक है। होम बटन का जो यूज करूँगा मैं, हमारे नीचे मोबाइल में तीन बटन होते हैं, कईयों के यहाँ इस एरिया में भी होते हैं, जैसे मैं बता रहा हूँ ये यहाँ पर भी मिल जाते हैं, ठीक है। कुछ फ़ोन में स्क्रीन पर ही होते हैं, कुछ में स्क्रीन से नीचे फ़ोन पर होते हैं वो तीन बटन, ठीक है। एक बैक करने का होता है, ठीक है, और ऐसे करके साइन बना होगा मोस्टली, या फिर ऐसा साइन होता है बैक करने वाला, और एक ऐसे डब्बा सा बना होता है, ये होम बटन होता है, और एक पे ऐसा होता है ये मेन्यू का, या एक ऐप से दूसरी ऐप में स्विच करने के लिए यूज होता है, ठीक है। तो आपको अभी ये जो होम बटन है, ऐसे वाले बटन पर क्लिक करना है। तो मेरे ये नीचे फ़ोन में है, स्क्रीन पर होता तो मैं अभी दिखाई देता आपको, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही हम शुरू में आ जाएंगे, जहाँ पे भी हमारी सारी ऐप होती है। तो अब अपनी जीमेल है जो, वो जीमेल ओपन कर लूँगा मैं। जैसे जीमेल <clears throat> open करता हूँ तो अब यहाँ पर जीमेल जैसे ही ओपन हुआ तो देखो यहाँ पर आ, ये वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पर मैं चेक करता हूँ मेरी कौन सी ईमेल आईडी ओपन है, तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ। एक्चुअली मैंने बहुत सारे अकाउंट बना रखे हैं, आपको भी अभी बनाने पड़ेंगे, तो मैं अभी बताऊंगा कैसे। तो जैसे मैंने ये देखो बहुत सारी लिस्ट आ गई है, तो ऊपर अभी मैं कौन से में लॉगिन हूँ, मैं अभी लॉगिन हूँ इसमें Anjali sweet two nine two nine one, but अभी मैंने फॉर्म कहाँ बनाया है, डबल वन है उसमें, तो इसको छोड़ के मैं नीचे जाता हूँ, two nine two nine double one, इसमें तो दिख ही नहीं रहा है, two nine two nine five six seven eight तक की है, फिर नाइन टेन ये रही। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये एक ईमेल आईडी है मेरी, ठीक है। तो इस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ओके। तो अब इसमें देखूंगा तो देखो मेरे पास ये वो ईमेल आया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये, ओके। तो इस पर मैं क्लिक करूंगा, तो ये देखो यहाँ पे इन्होंने कोड बताया सिक्स वन फोर फोर। ये कोड या तो याद कर लो या कॉपी कर लो, बहुत छोटा सा तो याद ही हो जाएगा सिक्स वन फोर फोर, ठीक है। तो कॉपी करने की जरूरत नहीं है। तो <coughs> अब मुझे उसी ऐप पर वापस जाना है, तो उसी ऐप पर वापस जाने के लिए जो मैंने बताया था, आ, ये वाला बटन होता है ना जो एक ऐप से दूसरी ऐप में स्विच करने के लिए यूज करते हैं हम, उस पर टच कर सकते हैं। अब ये कई बार उल्टा भी हो जाता है, जैसे मेरे फ़ोन में ये है होम बटन बीच में है और ये ऐप चेंज करने वाला लेफ्ट साइड में है। आपके फ़ोन में कुछ फ़ोन में उल्टा भी होता है, ठीक है, ये प्लेस बदल जाता है इनका, तो ध्यान रखें उसके अकॉर्डिंग। ओके, तो अब मैं ये इस पर क्लिक करूँगा तो ऐसे सारी ऐप दिख जाती है, जैसे एक ऐप से दूसरी ऐप पे स्विच करने के लिए तो फायरफॉक्स वाली पे वापस आ जाता हूँ। और कोड याद रखना सिक्स वन फोर फोर। तो ये आ गया। अब ये जो बॉक्स है इसमें क्लिक करूंगा और यहाँ पर टाइप करूंगा सिक्स वन फोर फोर। तो जैसे ही टाइप करूंगा ये अपने आप ही चलना शुरू हो जाएगा, कुछ भी क्लिक नहीं करना कहीं भी। तो ये चल रहा है और यहाँ पर ये अपनी टर्म्स एंड कंडीशन बता रहा है, बिल्कुल इसके एंड में आ जाएंगे हम। तो जब बिल्कुल एंड में आ जाओगे तो ये नीचे ऑप्शन दिखाई देगा, अगर आप ऊपर देखोगे तो नहीं दिखेगा, ठीक है। ये सारी टर्म एंड कंडीशंस हैं तो हमें रीड करनी होते हैं, इसलिए ये बोलता है कि जब तक सारी रीड नहीं करोगे तब तक ये ऑप्शन नहीं आएगा। इसका मतलब आपने इनकी टर्म एंड कंडीशन मान ली है। तो I accept पे ये क्लिक कर देंगे, नीचे बटन है जो I accept. तो ये आपका अब ये फॉर्म आ जाएगा। अब इस फॉर्म में को भी थोड़ा सा फिल कर लेते हैं। ईमेल तो हम पहले से भरी हुई है इन्होंने, फर्स्ट नेम में आप कुछ भी भर सकते हो, जैसे मैं अपना नाम भर देता हूँ, या ये एक्चुअली आईडी जो है मेरी मिसेज की है तो उसका उसका नाम भर देता हूँ। लास्ट नेम में एक्चुअली वो कुछ यूज नहीं करती तो मैं अंजलि स्वीट लगा देता हूँ। एंड पर्पज़, पर्पज़ में हम क्लिक करेंगे और इसमें पर्सनल पे क्लिक करेंगे और जो नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें एजुकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं। और इसी प्रकार से ओके पासवर्ड है तो पासवर्ड में आप अपना कोई भी पासवर्ड बना सकते हो। तो मैं अभी वीडियो को पॉज करके एक बार अपना पासवर्ड टाइप कर लेता हूँ जो बनाना चाहता हूँ, तो ताकि किसी और को ना दिखे। ओके, तो मुझे जो पासवर्ड बनाना था मैंने जैसे वो बना लिया है, ठीक है। वो टाइप करने के बाद अब उस पासवर्ड में ये जरूर ध्यान रखें, ये कुछ कंडीशन बताई गई हैं, आप जो भी पासवर्ड बनाते हो ये उसमें ये कंडीशन सारी कंप्लीट ज़रूर होनी चाहिए। अगर इसमें से एक भी कंडीशन कंप्लीट नहीं करोगे तो आपका पासवर्ड आगे सेट नहीं होगा, वो एरर दिखाता रहेगा, ठीक है। तो इन ये जो इंस्ट्रक्शन लिखे हैं इनको ध्यान से पढ़ लें और उसके अकॉर्डिंग बनाना है। फिर सेव your accounts पे क्लिक करेंगे तो ये अभी हो रहा है, तो ये सेटअप हो गया। जब ये स्क्रीन आ जाए, अब इसके बाद क्योंकि ये पूरी क्लियर नहीं दिखती तो हम क्या करेंगे, जो थ्री डॉट्स थी इन पर क्लिक करेंगे और रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट है इस पर क्लिक कर लेंगे।
तो ये यहाँ पर देखो अब तो ये स्क्रीन दिख गई। अब यहाँ पर जो फर्स्ट यहाँ पर ऑप्शन लिखा हुआ देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, कॉपी, एक टोकन है, ये कॉपी करना है हमें यहाँ से। मैंने इस पर कॉपी, ओ सॉरी, ये कॉपी मैंने कर दिया तो लिखा जाएगा टोकन कॉपी। ओके, अब क्या करना है, अब जो ये तो मैंने तीसरी टैब ओपन हुई थी ना, ये यहाँ पर देखो ये तीसरी टैब, तो इसी टैब पर क्लिक करेंगे तो इससे पहले वाली जो टैब मुझे दिखेंगी, तो ये मैं इस टैब में आ जाता हूँ पहले वाली में। तो अब देखो उस टैब पे आ गया हूँ जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था, मैं यहाँ से गया था ना, इस पर क्लिक करके वो टीमीफाई वाले सारी चीज़ें करके आया हूँ, ठीक है। तो इसमें अब मेरा ये सारा काम हो गया है। अब यहाँ डन बटन पे मैं टच करता हूँ। डन पे टच करने के बाद ओके, तो ये जो टीमीफाई वाले जो ये क्रॉस का साइन बना हुआ है यहाँ पर, ये क्रॉस का साइन, इस पर मैं टच करता हूँ तो ये चला जाएगा। अब देखो यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया आपके सामने, आ, ये एड ऑन्स का, ठीक है। तो पहले जो नहीं था अब ये दिखने लग जाएगा आपको। ओके, <clears throat> तो अब ये जब आ गया है तो इस पर हम क्लिक करेंगे और इसमें ऑप्शन आएगा टीमीफाई डॉट मी, इस पर टच करेंगे और इसमें फिर ऑप्शन आएगा एक कॉन्फ़िगर, इस कॉन्फ़िगर पर टच करेंगे। तो ये करते ये टीमीफाई नीचे एक बॉक्स खुल जाएगा, जैसे खुल गया है। और ये थोड़ा सा टाइम लेता है, कई बार ज़्यादा टाइम ले लेता है, इंटरनेट थोड़ा स्लो होता है तो खाली बॉक्स सा दिखता रहता है, तो हमें लगता है कि यार वो ऑप्शन तो आ ही नहीं रहे जो सर ने वीडियो में बताए थे। तो वेट करना है, ये थोड़ा सा धीरे कई बार आ जाता है। अब इसमें जो paste your TIMIFY token here लिखा है, यहाँ पर थोड़ी देर अपनी फिंगर को टच रखेंगे, वो गायब भी हो गया। वेट ए मिनट,
मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा मिक्स किया है और मैदा सिर्फ मिक्स की है। तो दो चम्मच मैदा को इस तरह से
थोड़ा सा वेट करते हैं, शायद अपने आप ही आ जाए, नहीं भी आएगा तो हम दूसरा तरीका अपनाएंगे।
तो देखिए इसको मैंने अलग रख दिया और
अच्छा, वो नहीं आया तो मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। ये जो थ्री डॉट्स है ना, इस पर क्लिक करेंगे और ये बटन आया है ये यहाँ पर रिफ्रेश का। ओके, तो
इसके बाद में
सॉरी, अब इस रिफ्रेश पर मैं टैप करता हूँ तो ये फॉर्म दोबारा रिफ्रेश हो जाएगा एक बार।
यानी कि इसको आप कम तेल में फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप इनको डीप फ्राई करिए। तो ऑप्शन आपका है, चॉइस आपकी है, आप जो
तो वही एड ऑन्स का ऑप्शन दोबारा आ गया, इसी पे क्लिक कर देते हैं फिर से एड ऑन्स पर।
लिया है इसमें मैंने थोड़ा सा तेल
टीमीफाई आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे, कॉन्फ़िगर आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो वही बॉक्स फिर से आ जाएगा।
मीडियम कर देंगे,
तो ये आ गया फिर से ऑप्शन, तो इस पर क्लिक करते हैं एक बार।
यहाँ पे इसमें
अब एक बार क्लिक करने के बाद जब इससे कर्सर आ जाएगा, फिर थोड़ी देर इस पर टच रखते हैं तो ये देखो ये ऊपर, ये यहाँ पर आ, चलो वो चला जाता है ऐसे करने से। तो देखो पेस्ट का ऑप्शन आया था, आपने ध्यान दिया हो, ठीक है, मैं मार्क करके नहीं बता पा रहा।
हमारे।
हाँ देखो ये आया हुआ है यहाँ पे ऊपर की तरफ, जहाँ एड्रेस लिखा हुआ वहाँ पर आया हुआ है, ठीक है। तो इस पेस्ट पर मैं क्लिक कर दूंगा तो वही टोकन अपने आप यहाँ पेस्ट हो जाएगा। ओके, अब कनेक्ट करना है।
अब ये लिखा आएगा इनेबल टीमीफाई डॉट मी, तो इसमें नीचे जो इनेबल लिखा हुआ है आ, ये यहीं पर है, जहाँ ये पट्टी है इसी के नीचे है, तो मैं इसको कट कर रहा हूँ। तो ये वाला ऑप्शन, तो इस enable TIMify dot me for this form इस पर क्लिक कर दूंगा। ये करूँगा तो अब थोड़ी देर में ये यहाँ पे लिखा जाएगा इनेबल्ड, तो ये लिखा है एड ऑन इनेबल्ड। ओके, आप यहाँ से इस एड ऑन को बंद भी कर सकते हो। अगर मान लो आपको वो सर्विस यूज नहीं करनी वहाँ वाली, तो इस एड ऑन को यहाँ से क्लोज कर देंगे, ठीक है। बट अभी हमें क्लोज नहीं करनी तो ये <clears throat> add on को इनेबल कर दिया। तो अब जो ये वाला बटन है इस पर क्लोज करेंगे। अगर एड ऑन को अनइनेबल्ड करना तो हमें यहाँ क्लिक करना है, ये जो बटन है इस पर क्लिक करना, बट हमें यहाँ अभी नहीं करना, अभी हमें कहाँ करना है सिर्फ, मैं फिर से बताता हूँ, ये यहाँ करना है मुझे सिर्फ, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये एड ऑन यहाँ से जो वो आया हुआ था बॉक्स वो गायब हो जाएगा एड ऑन का। अब यहाँ पे हो चुका है। अब वापस जो दूसरी टैब है मैं वहाँ जाता हूँ, ये जो थ्री था, सॉरी थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ये क्लिक किया तो तीसरी टैब थी जो टीमीफाई वाली, देखो मैंने यहाँ पे आया, तो यहाँ पे आते ही जैसे ही आप वहाँ पे इनेबल करेंगे, लिंक करेंगे, तो <clears throat> यहाँ पे जो ये पहले ऑप्शन नहीं दिख रहा था ये दिखने लग जाएगा। एक्चुअली आपने उस फॉर्म में जो टाइटल डाला था ना, जो यहाँ डाला था, मैं दिखा देता हूँ इस टैब में जाके, ये यहाँ आप जो डालते हो ये वो वहाँ पर उसको हेडिंग बनाता है, मतलब आपके फॉर्म का नाम वो रख देता है, ठीक है। बट एक्चुअली हमें ये नहीं चाहिए ना नाम, हमें क्या चाहिए, आ, हम नाम चाहते हैं, सॉरी मैं दिखाता हूँ, वेट ए मिनट। हाँ, तो हमें नाम चाहिए जो हम यहाँ पर ये रखते हैं कि जो पेपर बनाया है जिस नाम से, ठीक है। तो ये नाम हम वहाँ डालेंगे, जैसे कॉपी ऑफ सेवन जी के या सिर्फ सेवन जी के मान लो हम करना चाहते हैं, ठीक है। तो वहाँ जाएंगे वापस उसी टैब पर टीमीफाई वाली पे, और यहाँ इस पर टैप करेंगे, यहाँ पर टैप करेंगे, रीनेम का ऑप्शन आया, रीनेम पे टच कर देंगे और इसमें आ जाएगा, इसमें इसको डिलीट कर देते हैं, इसकी जगह क्या कर देते हैं सेवन्थ जी के, ठीक है। आप जो भी नाम रखना चाहते हो अपने टेस्ट का वो, बट ऐसा जिसे आप क्लियरली पहचान सको कि हाँ ये इस क्लास के लिए था। अगर किसी पर्टिकुलर सेक्शन है तो सेक्शन का भी नाम डालें, पूरी क्लास के लिए ये बनाया तो आप सेवन जी के डाल सकते हैं या ऑल सेक्शन लिख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इस तरीके से आप ये करेंगे और ये करने के बाद आप कहीं भी खाली स्पेस जो भी है वहाँ पर कहीं टच कर दें तो ये रीनेम हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसका नाम रखा गया। अब यहाँ पर से हमें जो स्टूडेंट्स को टेस्ट भेजना है वो यहाँ से भेजना है, फॉर्म वहाँ बनाना है बट टेस्ट यहाँ से भेजना है। देखो वहाँ पर भी ऑप्शन आता है और मैंने शुरुआत के वीडियो में एक बताया भी था, वहाँ से भी भेज सकते हैं हम टेस्ट को। जैसे ये फॉर्म आ गया, यहाँ पे एक सेंड का ऑप्शन है, यहाँ से करके ये लिंक कॉपी करके भी भेज सकते हैं। बट होगा क्या, अगर आप यहाँ से भेजोगे तो बच्चों के पास जो टेस्ट आएगा उसमें वो टाइमर नहीं लगेगा, ना ही वो ईमेल आईडी से लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा, वो डायरेक्टली टेस्ट दे सकते हैं और एक ही टेस्ट को कितनी बार भी दे सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता ही नहीं लगेगा, वो नाम बदल के भी टेस्ट दे पाएँगे तो अभी आपको पता नहीं लगेगा, ठीक है। तो वहाँ पे गड़बड़ हो जाएगी, इसलिए हम यहाँ से सेंड नहीं करेंगे। जब नॉर्मल इन्फॉर्मेशन आपको मंगानी हो, जब ये हो कि कोई बात नहीं, किसी ने गलती भेज दी कोई बात नहीं, तो हमें तो बस जो यूजफुल है वो चाहिए, तो हम यहाँ से सेंड का यूज कर सकते हैं। बट अब यहाँ तो हम एग्जाम ले रहे हैं, तो हम चाहेंगे कोई भी चीटिंग ना कर पाए, एक टेस्ट को एक ही बार दे सिर्फ, ठीक है, तो और केवल अपनी ईमेल आईडी से दे पाए। तो इन चीज़ों के लिए हम वापस जाएँगे टैब में और टीमीफाई यहाँ पर आएँगे। अब यहाँ पर क्या करना है, ये create टेस्ट लिखा हुआ है, <clears throat> create test, इस टेस्ट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा टाइप और पेस्ट नेम्स और ईमेल्स। अब यहाँ पर आपने बच्चों की ईमेल आईडी टाइप करनी है। अब टाइप करने में तो बहुत टाइम लग जाए, जितने भी बच्चों के पास आपको टेस्ट भेजना है, यानी जो जो बच्चे अटेम्प्ट कर पाए तो उनकी ईमेल आईडी जैसे हमने मंगा रखी है, ठीक है, तो आ, वो व्हाट्सएप ग्रुप में सबकी पड़ी है, तो वहाँ से हम कॉपी कर लेंगे डायरेक्टली। मान लो ये मुझे सेवन्थ ग्रीन के सभी सेक्शंस का बनाना है, ओके, तो सभी सेक्शंस में एक एक सेक्शन की करके लानी पड़ेगी। एक हमने वो कराया था, एक मैसेज में पूरी ईमेल आईडी टाइप कराई थी, तो उस मैसेज को कॉपी कर लेंगे, यहाँ के पेस्ट कर देंगे, वो सारी ईमेल आईडी यहाँ पे एक ही बार में आ जाएँगे, ओके। तो लेकिन एक चीज़ का और ध्यान रखना, क्योंकि जब सारे सेक्शन आप ले रहे हो तो यहाँ पर जो ईमेल आईडी एंटर होती है ना, वो मैक्सिमम हंड्रेड हो सकती है, एक ईमेल आईडी से हंड्रेड। मतलब जो मैंने अभी ये जो लॉगिन कर रखा है वो अपनी जैसे कौन सी ईमेल आईडी यूज़ की थी, Anjali Anjali sweet two nine two nine one one at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो इस ईमेल आईडी से मैक्सिमम मैं हंड्रेड एक महीने के अंदर वो ईमेल आईडी यूज कर सकता हूँ, उनके पास टेस्ट भेज सकता हूँ। ऐसे भी नहीं एक फॉर्म बना लिया आप दूसरे फॉर्म में भी यूज नहीं कर पाएँगे, ओके। तो चाहे हाँ दो फॉर्म आप अलग अलग यूज कर सकते हो, बट टोटल मिला के हंड्रेड ही करनी है। वो चाहे आप एक फॉर्म में यूज कर लो, चाहे दो फॉर्म ले लो, तीन फॉर्म ले लो, एक ईमेल आईडी से हंड्रेड ही होंगी। अब क्योंकि थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ टीचर्स को ये आएगी, अब एक ही क्लास का मान लो टेस्ट बना रहे हो तो उसमें तो हंड्रेड से ज़्यादा तो वैसे ही हो जाते हैं बच्चे, ओके। तो चार या पाँच सेक्शन है कई क्लासेस में, तो उनके कैसे डालेंगे, तो यहाँ पर आप डिवाइड कर लो, जैसे दो सेक्शन के यहाँ पे डाल दो, फिर हम इस फॉर्म की कॉपी बना लेंगे, ओके, और कॉपी बना के उसको दूसरी ईमेल आईडी में ले जाएँगे। वो कैसे ले जाएँगे मैं अभी आपको बताऊंगा, ओके। तो वो कॉपी बना के फिर हम सेंड कर पाएंगे। और अगर आपके हंड्रेड से कम ही बच्चों के पास आपको भेजना है टेस्ट, तो आप एक ही ईमेल आईडी में इस टेस्ट को बना के आप काम को कर सकते हो। तो वो अब करेंगे कैसे, चलो अब हमें हमें आ, वो कॉपी करके लाने हैं, तो मैं होम टैब का यूज़ करके अपनी शुरुआत वाली स्क्रीन पे आ जाता हूँ। यहाँ पे अपना व्हाट्सअप जो है मैं उससे ओपन कर लेता हूँ।
ओके, तो ओपन करने के बाद अब व्हाट्सएप में ये बैक जाते हैं। एक्चुअली मेरा व्हाट्सएप थोड़ा सा अलग टाइप का, कलर्स वगैरह अलग टाइप के मैंने थीम्स वगैरह लगा रखे हैं और मैं व्हाट्सएप का वर्जन भी एक दूसरा डिफ, डिफरेंट यूज कर रहा हूँ, बट चीज़ें सारी मोस्टली वही होती हैं सेम। तो इसको देख के कंफ्यूज ना हो कि सर में इसमें तो ये है, तो आपने कोई बात नहीं, आपने क्या करना है बस अब जो है हमारे ग्रुप थे जैसे ईमेल आईडीज़ वाला, उसमें हम जाएंगे और वहाँ पर ये सभी की ईमेल आईडीज़ हमने क्लास वाइज जैसे मंगा रखी है। अब यहाँ पर टीचर्स ध्यान रखें, जैसे मैंने इंस्ट्रक्शन दी थी उन इंस्ट्रक्शन को ज़रूर फॉलो करें। मैंने देखो आज सुबह भी ये मैसेज डाला था यहाँ पे, ओके कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। तो आप पॉज करके इस मैसेज को दोबारा पढ़ सकते हैं अगर आपने नहीं पढ़ा तो। यहाँ पे मैंने सारी इंस्ट्रक्शन बताई थी, ईमेल आईडी जो क्लास इंचार्जेस डाल रहे हैं वो कैसे डालनी है, ठीक है। तो उनको ध्यान से पढ़ लें, उसी के अकॉर्डिंग डालें। अब जैसे कोई एक मैं पिक कर लेता हूँ कोई भी क्लास जिसको भी आपको सपोज भेजना है, ये सब ने थोड़ी गड़बड़ कर रखी है, ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन डाल रखी है। जैसे ये वाली मुझे ठीक लग रही है काफ़ी हद तक, टेंथ कॉम्पिटिशन की है, ठीक है। तो इसमें शायद कोई करेक्शन नहीं लगी, तो मैं जैसे इसको क्या करेंगे, इस मैसेज को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कॉपी कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारी ईमेल आईडीज़ एक ही बार में कॉपी हो गई हैं। मैं वापस जाऊंगा इस टीमीफाई वाले में, तो अब यहाँ पर क्लिक करूंगा एक बार और थोड़ी देर टच रखूंगा फिंगर को, तो ये पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा। इस पेस्ट पे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे, देखो ये जितनी भी ईमेल आईडी है वो एक ही बार में पेस्ट हो गई हैं। ऐसे ही और करके लानी, आप दोबारा व्हाट्सएप में जाओ, ऐसे ही कॉपी कर लाओ, फिर यहाँ पे फिर से क्लिक करेंगे और थोड़ी देर ऐसे टच रखेंगे। अभी एक मिनट आया नहीं है, एक बार क्लिक कर देते हैं। हाँ, कर्सर आ गया। जब कर्सर आ जाए फिर टच रखेंगे। आ, ये पेस्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है इसमें अभी दोबारा, तो एक बार मैं फिर से देखता हूँ, या तो अलग चीज़ कॉपी करने से मे बी शायद होता हो। आ, ओके, इसको सेलेक्ट किया, कॉपी किया एंड वापस गए। तो अब मैं, हाँ ये आ गया। तो टच रखा तो वो पेस्ट का ऑप्शन है। अब मैं पेस्ट पर क्लिक करूँगा तो वो ईमेल आईडी भी आ जाएंगे। जैसे मैंने इस पर किया तो वो दूसरे वाली भी अब इसमें ऐड हो गई। तो इस प्रकार से आप वो जिस जिस क्लास के भेजना है, तो मैं यही कहूँगा कि आप जैसे दो सेक्शन को डिवाइड कर ले, अगर एक ही क्लास के बहुत सारे हैं, अब मैंने तो मुझे याद भी नहीं मैं कौन सी क्लास के कॉपी करके लाया हूँ, बट आपने वो अपनी जिस क्लास में भेजना है उन्हीं की ईमेल आईडी कॉपी करनी है। अब होगा क्या, यहाँ पर मेन चीज़ है, यहाँ पर सॉरी ये स्क्रीन बड़ी हो गई है, ये एक्स्ट्रा सिक्स टाइप हो गया है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके, सॉरी मैंने वो बाहर क्लिक कर दिया तो वो चला गया। तो ये फिर से टाइप करता हूँ मैं, पेस्ट। तो जैसे ये ईमेल आईडी आ गई है, अब यहाँ पर ये जितनी भी ईमेल आईडी हमने टाइप की है, ठीक है, तो केवल अब जब आप इसे सेंड करेंगे तो जो ईमेल आईडी ये है वो ही बच्चे केवल, और अपनी ईमेल आईडी पे, इनकी ईमेल आईडी पे टेस्ट जाएगा, ठीक है। वो कैसे जाएगा अभी मैं उसकी प्रोसेस बताऊंगा कि बच्चे जब आप लिंक भेज दोगे वो कैसे कैसे पर कर पाएंगे, और वही वीडियो आपने अपने बच्चों के पास भी शेयर करना है। मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें आपको भी पता लगेगा और वो बच्चों के पास भी शेयर करना है, जिसमें बच्चे को बताया जाएगा कि आपके पास टेस्ट ऐसे आएगा और आपने ये ये स्टेप करने हैं इसको फॉलो करने के लिए, ठीक है। अच्छा, तो चलो अभी तो मैं ये बताता हूँ जो केवल यही बच्चे कर पाएंगे, अब कोई एक्स्ट्रा बच्चा अटैम्प्ट ही नहीं कर सकता और हर कोई केवल अपनी ईमेल आईडी से ही अटैम्प्ट कर सकता है। वेट अ मिनट, सॉरी बीच में कॉल आ गई थी। तो अब ये करने के बाद हमें क्या करना है, अब नीचे देखो लिखा टाइम ड्यूरेशन। टाइम ड्यूरेशन में जो भी टाइम डिसाइड होता है, अब तक वैसे डिसाइड नहीं हुआ है तो आप पता कर ले। सपोज करो 45 मिनट्स होता है तो 45 मिनट, 60 मिनट होता है 60 मिनट, या 90 मिनट्स, मिनट्स में टाइम डालना है, वन आवर करके वो ना डालें आप, कभी 1.3 डाल दे, जैसे डेढ़ घंटा होता है तो, तो गलत हो जाएगा। मिनट्स में टाइम डालना है, आप कन्वर्ट कर लें उस टाइम को मिनट्स में, जितना भी टाइम देना है। मान लो डेढ़ घंटे का एग्जाम लेना है तो 90 मिनट्स कर लेना है। ये करने के बाद अब जो आगे ध्यान देना है, अब हाई टाइमर वाला ऑप्शन हम यूज ही नहीं कर सकते, इनेबल कैमरा ट्रैकिंग में नहीं करना। अब एक और ऑप्शन है allow to view quiz score, ये मैं अलाउ टू व्यू, अरे ये बीच में कॉल्स आ रही है, सॉरी डिस्टरबेंस हो रही है। So allow to view quiz score and result after submission, इसको पहले जो मैंने वीडियो बनाया था इसको मैंने बताया था इसको टिक कर ले ताकि बच्चे एग्जाम देख पाएँ, बट उसका बाद में रिजल्ट जैसे कुछ टेस्ट वगैरह लेकर देखे तो पता लगा कि नहीं चीटिंग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, बच्चों को एक बार आंसर पता लग जाता है तो वो हो सकता है किसी एक दूसरे फ्रेंड को आपको बता दें, ठीक है। तो हम इसको ओपन नहीं, ऑन नहीं करेंगे इस बार, ठीक है। तो अब क्या होगा कि जब वो टेस्ट देंगे तो बस उनके पास वो मैसेज जाएगा जो मैंने टाइप कराया था पहले सेटिंग्स में कि आपका टेस्ट हो गया है, आपका रिजल्ट व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दिया जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो बच्चों को उसी वक्त रिजल्ट दिखेगा, आपने जितने भी क्वेश्चन उन्होंने अटेम्प्ट किए उन सबके आंसर्स भी दिख जाएंगे, राइट आंसर्स, ठीक है। तो ये ऑप्शन नहीं ऑन करना है, फिर से बता रहा हूँ, इसको गलती से भी ऑन ना करें, ठीक है। बस ये टाइप करना है और टाइम डालना है और Create पे बस एक बार क्लिक कर देंगे। बट अभी एक्चुअली क्या है कि जितनी भी ईमेल आईडी मैंने डाली है ना, अब इनके लिए टेस्ट बन जाएगा। अब जब ये टेस्ट तो मुझे इनके लिए बनाना नहीं, तो मैं एक एग्जांपल के लिए क्या कर रहा हूँ, इसको अभी बंद करके फिर से Create करता हूँ टेस्ट और सिर्फ एक ईमेल आईडी डाल देता हूँ ताकि आपको करके दिखा सकूँ। तो जैसे मैंने आ, कोई ईमेल आईडी डाल देता हूँ मैं, ए Anjali sweet two nine two nine two, ये भी मेरी एक ईमेल आईडी है, तो <clears throat> मैंने वो डाल दी। ओके, एक ईमेल आईडी और डाल देता हूँ, अंजलि स्वीट, टाइप करके भी डाल सकते हैं, कॉपी पेस्ट करके भी ला सकते हैं, three at the rate Gmail dot com, और लास्ट में कॉमा लगा देंगे, उसके बाद तो, तो ये ऐड हो जाएँगे। तो अभी जैसे फिलहाल ये दो ईमेल आईडीज मैंने एंटर कर दिए हैं, ठीक है, और टेस्ट की ड्यूरेशन मैंने कर दिया है 45 मिनट्स। ये अभी के लिए मैं थोड़ी कम ही कर लेता हूँ आपको सैंपल दिखाने के लिए। फाइव मिनट्स मैंने कर दिया है, और ये करने के बाद वही, और बाकी कुछ ऑप्शन नहीं करना, बस ये करना है। अब कहोगे कि केवल ये दो ईमेल आईडी ही इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर पाएँगे और कोई नहीं कर पाएँगे। लिंक भले ही आप किसी के पास भी भेज दो, चाहे अगर उनकी यही ईमेल आईडी है, क्योंकि जब वो उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो उनकी ईमेल आईडी पर टेस्ट का अगर वो सही ईमेल आईडी डाल लेंगे तो उसी पर डाल जाएगा, कोई दूसरी ईमेल आईडी डालेंगे तो उसी वक्त एरर मैसेज आएगा ये टेस्ट आपके लिए नहीं है। ओके, तो create करेंगे हम। अब जैसे मैंने create कर दिया तो देखो जैसे ही create करेंगे तो जो आपने ईमेल आईडी डाली थी उनके नेम्स यहाँ पर आ जाएँगे। आ, मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखो यहाँ पर ये आ गए हैं, ठीक है। तो अब केवल यही ईमेल आईडीज अटेम्प्ट कर पाएँगी। ओके, अब होगा क्या, यहाँ से इतना काम होने के बाद आपने क्या करना है, ये ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर पब्लिक फॉर्म लिंक का, ठीक है, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक कर दिया और <coughs> सॉरी, इस पे क्लिक करने के बाद ये कॉपी लिंक का ऑप्शन है, इस पे करेंगे और ये कॉपीड लिखा गया उसकी जगह, ठीक है। तो इस लिंक को कॉपी कर लेंगे। ये कॉपी करने के बाद हम जाएँगे अपने व्हाट्सएप में, तो वापस चले जाते हैं और व्हाट्सएप में अब जहां भी भेजना है आपको ये वो वहां सेंड कर देंगे, ठीक है। चलो जैसे मैं इसको अभी ईमेल ग्रुप वाले आई उसी में एक बार डाल देता हूँ। ओके, आपको तो सभी को मिल जाएगा, आप अटेम्प्ट करके देख सकते हैं, आप अपनी ईमेल आईडी डाल लेंगे, ट्राई करके देखना आपके पास क्या मैसेज आएगा, ठीक है। तो सभी टीचर्स के पास भी पहुंच जाएगा। तो मैं इस वीडियो में बना रहा हूँ, तो मैंने ये क्या किया, इस पर टच रखा, पेस्ट किया, तो वो लिंक आ गया। और थोड़ी देर रखेंगे तो ये टीमीफाई भी आ जाएगा। उसके बाद एंटर बटन दबाना है, एक बार दो बार। तो नीचे आप थोड़ा सा डिटेल डाल दें कि ये जो टेस्ट किसके लिए है, नहीं तो बच्चों को इसका पता नहीं लगेगा। और थोड़ी इंस्ट्रक्शन भी है वो भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे भी आ, कुछ भी डालना है, डियर स्टूडेंट्स, या अभी तो Dear teachers this is a demo test, ठीक है, या और जो भी आप अपने जैसे स्टूडेंट्स के लिए डालेंगे तो तब यहाँ पर आप वो डाल सकते हैं कि कौन सी क्लास के लिए टेस्ट है, कौन सी क्लास और सेक्शन के लिए और कौन से सब्जेक्ट का टेस्ट है, ठीक है। तो आप जैसे डाल, डाल सकते हैं test of seventh green class and subject maths, ठीक है, और इंस्ट्रक्शन डाल सकते हैं, टाइम ड्यूरेशन वगैरह या जो कुछ डालना चाहिए। अब ये डालने के बाद आप क्या करेंगे, बस जो भी लिखना है आप इस पर क्लिक कर देंगे। ओके, तो इस पर जब क्लिक कर देंगे तो ये टेस्ट वहां चला जाएगा। अब ये जिस भी <coughs> सॉरी जिस भी ग्रुप में ये टेस्ट जाएगा तो अब वो बच्चों को ये लिंक दिखेगा। अब वो क्या करेंगे, वो इस लिंक पर जब क्लिक करेंगे, ठीक है, तो मैं दिखा देता हूँ क्या होता है कि इस लिंक पर जैसे ही वो क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपन हो जाएगा जैसे यहाँ पे हुआ है, और इस पर अब वो पूछेगा पहले ईमेल आईडी। अब जैसे मैं कुछ और ईमेल आईडी डालता हूँ, मैं अपनी डालने की कोशिश करता हूँ, राकेश, चलो ये है, ठीक है, मैंने ये डाला और गेट your link इस पर क्लिक कर दिया तो देखो एरर मैसेज आ गया क्योंकि ये ईमेल आईडी हमने डाली नहीं थी। इसकी जगह पे मैं एक और दूसरी डालता हूँ, Anjali sweet two nine two nine two, ये ईमेल आईडी मैंने डाली थी at the rate Gmail dot com. Okay, तो ये वाली ईमेल आईडी मैंने डाल दी, ठीक है। अब इस पे भी करता हूँ गेट your link, अभी भी देखना एरर आएगा, क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ ए कैपिटल कर रखा है, मैं दिखाने के लिए कर रहा हूँ। तो ये देखो, तो बच्चे ने एक भी कोई भी मिस्टेक कर दी, बिल्कुल सेम वैसे ही डालनी है तो चलेगा। अब मैं इसी पे क्लिक करके इस ए को स्मॉल कर देता हूँ, सॉरी स्मॉल नहीं हुआ, ए, और अब करता हूँ गेट your link पे क्लिक। तो देखो जब बिल्कुल जब तक बच्चा वही ईमेल आईडी मतलब जो हमने डाली थी उन्हीं में से कोई नहीं डालेगा तो पेपर नहीं दे सकता। और ये भी नहीं कि उसने सही डाल दी तो दे पाएगा, अभी भी लिंक जो है उसकी ईमेल आईडी पर गया है सिर्फ। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि इस ईमेल आईडी पर उन्होंने बोला कि पेपर का लिंक भेजा है, तो केवल वही बच्चा जिसकी वो ईमेल आईडी है तो वो वहां जाएगा और तब अपने लिंक पे क्लिक करके उस एग्जाम को दे सकता है। तो अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, तो अब मैं जैसे अपनी ये ईमेल आईडी ओपन करता हूँ, वहाँ मेरे पास लिंक आया होगा, तो ये जीमेल मैंने ओपन कर लिया है, तो बैक करता हूँ, बट अभी मैं लॉगिन किसी दूसरी आईडी में हूँ तो मैं अपनी लॉगिन आईडी वो चेंज कर लेता हूँ, Anjali sweet two nine two nine two, ये रही वो मेरी ईमेल आईडी, इस पर मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें देखो ये आ गया टीमीफाई सेवन्थ जी के टेस्ट, ये दिख रहा है ना, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ये यहाँ पर देखो ये वाली मेल तो इस पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर ऐसे इंस्ट्रक्शन दिखेंगे बच्चों को सेवन जी के ओपन your link तो इस पर क्लिक करेंगे तो अब उसका टेस्ट ओपन होगा, ठीक है। तो इतनी प्रोसेस के बाद होगा तो आप ध्यान रखें कि कहाँ कहाँ गलती हो सकती है। जो टीचर्स ईमेल आईडी टाइप करके दे रहे हैं, कंफर्म कर ले बच्चे से अच्छे से उसकी ईमेल आईडी यही हो, ठीक है। अगर उसने गलत दे दी तो वहाँ मैसेज तो आ जाएगा, वो जब सेम टाइप करेगा कि इस ईमेल आईडी पे चला गया, बट वो ईमेल आईडी उसकी होगी नहीं तो भी अटैम्प्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है।
आज जो है मीडियम फ्लेम पे रखनी है और एक एक करके जो है वो
तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है, शायद कहीं वाईफाई ना हो गया, मैं अपना मोबाइल डेटा भी ऑन कर देता हूँ अगर कोई गड़बड़ होगी तो।
एक एक करके जो है कोटिंग तो एक ही अपनी कोटिंग हो जाएगी, उसके वजह से ये अच्छी तरह से चिपकेगी नहीं। अब हमें मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए हल्के से फ्राई करना है। अलग से पलट के साथों साथ एक इवनली फ्राई करना है, जब तक इवनली कलर ना आ जाए और इवनली ये क्रिस्पी ना हो।
ओके, तो जैसे ये आ गया है सेवन जी के, तो बच्चे को ये लिंक दिखाई देगा, ठीक है, उसकी ईमेल आईडी दिखाई देगी उससे, और टाइम भी लिखा होगा कितना, साथ में कुछ वार्निंग मैसेज भी लिख रखा है कि इतने टाइम के बाद के अंदर अंदर अगर सबमिट नहीं करते उसके बाद सबमिट ही नहीं होगा, ठीक है। <coughs> जितना पेपर उसने अटैम्प्ट कर रखा होगा वो भी सबमिट नहीं होगा, टाइम के अंदर सबमिट करना जरूरी है। तो सभी क्लास इंचार्जेज अपने बच्चों को एक बार ये मैसेज अच्छे से बता दे, जब वो ये डेमो वाला वीडियो जब भेजेंगे, ठीक है, तो बता दें। ओके, तो इस पे चलो अब मैं ना इस लिंक का एक दूसरा वीडियो बनाऊँगा जो बच्चों के पास भी भेजा जा सके, क्योंकि इस वीडियो में तो सिर्फ टीचर्स के लिए किया है मैंने, ठीक है। अभी टीचर्स के लिए भी एक वीडियो और बनना है जिसमें मैं ये बताऊँगा, एक टेस्ट तो आपको सबमिट करना आ गया, बट अगर वो आपको हंड्रेड से ज़्यादा बच्चों को भेजना है तो आपको, या आप दो तीन अलग अलग क्लासेस के बना रहे हैं, मतलब अगर आपके पास जो जो भी टेस्ट भेजना है, आप हंड्रेड से ज़्यादा बच्चों को टेस्ट भेजना है, वो मोस्टली सभी टीचर्स को भेजना ही है, तो आपको दूसरी ईमेल आईडी की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो वहाँ से आप टेस्ट को कैसे एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पर ले जाएँगे, कैसे उसकी कॉपी Create करेंगे और कैसे उसमें ये सब प्रोसेस कर पाएँगे, ठीक है, वो मैं तीसरे वीडियो में आपको बताऊँगा, ठीक है। तो अभी आ, इसके बाद तो मैं पहले एक वीडियो यही अभी मैंने आ, मैं इसको ओपन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, तो दोबारा से अटेम्प्ट करके इसको एक वीडियो बनाऊँगा जो स्टूडेंट्स को भी भेजा जाएगा और आपको भी देखना है, ठीक है। तो उससे दोनों को पता लग जाएगा, स्टूडेंट्स को ये पता लग जाएगा कि उन्हें अटेम्प्ट कैसे करना है, ओके, और आपको भी पता लग जाएगा कि क्या-क्या प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के सामने आ सकती है, ताकि वो at it on the spot कई बार होता है कि अभी पहले नहीं पता लगता, कोशिश तो करेंगे पहले सब कुछ पता लग जाए, बट तो भी आप हैंडल कर पाओ उनको, ओके। सो इस वीडियो को मैं यहीं फिनिश कर रहा हूँ, मिलते हैं नए वीडियो में।